Hello friends, welcome to our YouTube channel Current Study Centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग RRB टेक्नीशियन 2024 यानी कि जो न्यू रिक्रूटमेंट आई है railway में, न्यू वैकेंसी, इस साल की दूसरी वैकेंसी RRB टेक्नीशियन की भर्ती, उसमें अगर आप लोग फॉर्म भर रहे हैं, अगर फॉर्म में गलती हो गई या फिर कोई बाई मिस्टेक अगर आपसे कुछ भी गलती हो गया हो, कुछ भी, या फिर आपका नेम हो गया, जो कि हो गया आपका जैसे कि कोई डॉक्यूमेंट नंबर हो गया, कोई एड्रेस हो गया, कोई कुछ भी का, का, कास्ट कैटेगरी हो गया, अगर कुछ भी गलत हो गया है आप लोगों का, तो आप लोग उस चीज़ को कैसे सही कीजिएगा, क्या उसका प्रोसेस रहता है, मैं आप लोगों को कंप्लीट जानकारी दूंगा। और आप लोग जब फॉर्म अप्लाई, अप्लाई कीजिएगा ना, क्योंकि railway एक सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है और सेंट्रल गवर्नमेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट की ही कास्ट सर्टिफिकेट लगती है। अगर आप लोग एस सी, एस टी या फिर अगर आप लोग एस सी जो कि मैं बोल रहा हूँ, एस टी बोल रहा हूँ, फिर या फिर ओ बी सी बोल रहा हूँ, अगर आप लोग इन, इन सब कैटेगरी से है ना, तो आप लोगों की सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगती है। तो आप लोगों को सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनेगी, कब देनी होती है, क्या उसका प्रोसेस रहता है, मैं सारा कंप्लीट जानकारी दूंगा। और अगर आप लोग का फॉर्म गलती हो गया तो वह सही हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, या फिर मेरे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे मुझे बाहर कर दिया जाएगा, तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा। आपको ए एल पी टेक्नीशियन भर्ती से रिगार्डिंग आप लोगों को जानकारी दूंगा। आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आप लोगों को फ्रेंड्स बता दूँ ना कि जितना कुछ भी मैं आप लोगों को बताऊंगा ना, मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मेरा railway में सब कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल से लेकर के हर एक चीज़ हो चुका है मेरा railway में, तो मेरे पास railway का कंप्लीट एक्सपीरियंस है मेरे पास, ठीक है। तो आप लोग को इस वीडियो में अपने एक्सपीरियंस के ही आधार पर अगर सब कुछ बताऊंगा आप लोगों को कि फॉर्म में कोई गलती हो जाती है तो क्या मुझे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर मुझे बाहर कर दिया जाएगा या फिर हटा दिया जाएगा, फिर मेरा एप्लीकेशन को कैंसिल कर दिया जाएगा, सारा कुछ मैं आप लोग को डिटेल बताऊँगा, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आप लोगों को वैकेंसी का नोटिफिकेशन है RRB टेक्नीशियन का, ठीक है। इसका पीडीएफ फाइल आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। सारा कुछ पीडीएफ मेरा टेलीग्राम चैनल पर अपलोड हो जाता है, ठीक है। देखिए आप लोगों को भी पता होगा कि आप लोगों का फॉर्म 9 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और 8 अप्रैल तक लास्ट फॉर्म भरा जाएगा 12 बजे रात तक, ठीक है। आप लोग को ये चीज़ भी जानकारी होगी। बहुत सारे बच्चे इस फॉर्म को भर भी चुके होंगे। टेक्नीशियन ग्रेड 1 और ग्रेड 3 दो भर्ती इस साल निकली हुई है टेक्नीशियन के थ्रू, ठीक है। ग्रेड 1 और ग्रेड 3, ग्रेड 3 में आप लोग ट्वेल्थ साइंस वाले बच्चे एलिजिबल है और ट्वेल्थ, टेंथ प्लस आईटीआई वाले बच्चे एलिजिबल है और टेंथ प्लस सीसीए यानी कि एक अप्रेंटिसशिप वाले बच्चे एलिजिबल हैं टेक्नीशियन ग्रेड 3 के लिए। और टेक्नीशियन ग्रेड 1 का एक हाँ, जो भी बच्चे बीएससी किए हैं, डिप्लोमा किए हैं, डिग्री जो भी बीटेक उटेक है, उन सब बच्चों के लिए टेक्नीशियन ग्रेड 1, ठीक है। आप लोगों को भी ये पता होगा। और सबसे बड़ी इस बार इसमें मैं आप लोगों को जानकारी ये दे दूँ ना कि अगर आप लोगों ने फॉर्म भरा है तो फॉर्म भरते टाइम कुछ गलती हो गई है, ठीक है, या फिर आप लोगों का सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगती है, ठीक है, क्योंकि railway एक सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसीज है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट में जाहिर सी बात है सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगेगी, तो उसका क्या प्रोसेस रहता है, कैसे क्या कुछ होता है, संपूर्ण जानकारी दूंगा इस वीडियो में एक एक करके लाइन से, ठीक है। आप लोग बस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा बिना स्किप किए हुए, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही railway भर्ती से अपडेट पाने के लिए, चाहे वो किसी भी जोन से हो गया, किसी भी भर्ती से हो गया, या फिर मैं अदर डिपार्टमेंट का भी नोटिफिकेशन अपने चैनल पर प्रोवाइड कराया करता हूँ। देखिए आप लोगों का अगर फॉर्म भरते टाइम में कुछ भी गलती हो गया ना, मैं आप लोगों का लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा।
कि किसी एक बच्चे का गलती भी हुआ है, ठीक है, तो उसका आप देखिएगा, मैं सामने आप लोग को दिखाऊंगा। तो आप लोग कैसे उस चीज़ को सही कीजिएगा, कब उसको सही कर पाइएगा आप लोग। तो देखिए आप लोगों के लिए इस बार railway में नया रूल आया है इस साल से कि 2024 से पहले नहीं था ये, ठीक है, 2024 से ये नया रूल आया। एएलपी में भी हुआ था, आप लोग का जो लोको पायलट की भर्ती आई थी उसमें भी हुआ था। अब टेक्नीशियन दो नंबर वैकेंसी है, टेक्नीशियन में भी हो गया आप लोगों को, ठीक है। आप लोगों का आप लोगों का कोई भी फॉर्म में अगर गलती हो जाता है ना बाई मिस्टेक, तो आप लोग उस चीज़ को सही कर सकते हैं आराम से, ईजिली सही कर सकते हैं। बस आप लोगों के लिए फॉर्म को एंड होने का इंतज़ार करना होगा। आप लोगों ने फॉर्म भर दिया, ठीक, फॉर्म भरते टाइम आप लोगों से कुछ गलती हो गई, ठीक है, बाई मिस्टेक आपसे कुछ गलती हो गई, तो आप लोग उस चीज़ को सही कर सकते हैं। और सही कब से कीजिएगा, तो टेक्नीशियन वैकेंसीज के लिए आप लोग कब से सही कीजिएगा, 9 अप्रैल से लेकर के 18 अप्रैल के बीच में आप लोग को एक चांस दिया जाएगा कि आप लोग का फॉर्म में कुछ भी गलती हो गया तो आप लोग उस चीज़ को सही कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों के साथ इसमें ये क्या है ना कि फ्री में आप लोग सही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसके लिए एक फ़ीस रखी गई है। फ़ीस क्या है, आप लोगों की जितनी भी एप्लीकेशन फीस है ना, वही आप लोगों की फ़ीस रखी गई है। जैसे कि अगर एस सी एस टी का कोई बच्चा है, ठीक है, तो उसके लिए अढ़ाई सौ रुपया फ़ीस लगेगी। अगर ओ बी सी जनरल का कोई स्टूडेंट है तो उसके लिए पाँच सौ रुपये की फ़ीस लगेगी। तो आप लोग का ये फ़ीस दे के पेमेंट करना होगा। अगर आप लोग इस डेट के बीच में भी अगर आप लोग कैंसिल करेक्शन नहीं कीजिएगा ना, तो आप लोगों का फॉर्म गलत हो जाएगा, ठीक है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में आप लोग का प्रॉब्लम हो जाएगा। और देखिए मैं अपने जानकारी के अकॉर्डिंग बता दूँ, मुझे जहाँ तक railway ने का एक्सपीरियंस है, मैंने जहाँ तक railway का अनुभव किया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, तो railway आप लोगों को वहाँ पर भी एक चांस देती है, लेकिन वहाँ पर आप लोगों को एफिडेविट कोर्ट से करवा के लेके जाना होगा, ठीक है। कोर्ट से आप लोग का एफिडेविट करवा के लेके, और एफिडेविट जब करवाइएगा तो जाहिर सी बात है आप लोगों को वहाँ पर भी चार पाँच सौ रुपये के खर्च लगेंगे, ठीक है। तो उससे अच्छा क्यों ना आप लोग पहले ही अपना टाइम वेस्ट ना किए हुए इसी इसी जो टाइम जो दिया गया है नौ से चार अप्रैल के बीच में, नौ से अठारह अप्रैल के बीच में, इसी बीच में आप लोग क्यों ना सही करा ले अपना। तो सबसे बेटर मुझे यही लगता है कि आप लोग उस टाइम परेशान होने से अच्छा है आप लोग यहीं पे आप लोग नौ अप्रैल से लेकर अठारह अप्रैल के बीच में आप लोग को एक चांस दिया जाएगा। आप लोग का कोई भी फॉर्म में गलती हो जाता है तो आप लोग उस चीज़ को करेक्शन कर सकते हैं, ईजिली करेक्ट कर सकते हैं करेक्शन, ठीक है। और मैं आप लोग को एक स्टूडेंट का दिखा भी दे रहा हूँ कि स्टूडेंट है जिसका करेक्शन गलत भी हो गया है फॉर्म, ठीक है। चलिए मैं उसे ओपन करके दिखा रहा हूँ। फिर उसके बाद मैं बताऊंगा कि railway में सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगती है या फिर स्टेट गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगती है, क्या कुछ उसका प्रोसेस रहता है उसका बारे में डिटेल डिस्कस करूंगा, ठीक है। लेकिन चलिए सबसे पहले आप लोगों को एक स्टूडेंट का एप्लीकेशन फॉर्म दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। तो देखिए मैंने एक स्टूडेंट का, ये जो एक स्टूडेंट है, इन्होंने RRB टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के लिए फॉर्म अप्लाई किया है, ठीक है, ग्रेड थ्री के लिए। इनका एक फॉर्म में गलती हो गया। गलती कहाँ पे हुआ है मैं आप आगे आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। देखिए ये railway ministry recruitment board, ministry of railway, government of India ये है। और आप लोग का centralise employment notice number zero oblique दो हज़ार चौबीस यानी कि जीरो टू ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस technician grade three, technician grade three का ही एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। और मैं आगे आप लोग को नीचे दिखा दे रहा हूँ कि स्टूडेंट का कहाँ पर गलती हुआ है, ठीक है। चलिए मैं नीचे आप लोग को दिखाता हूँ।
तो देखिए ये स्टूडेंट है ना, इनका यहाँ पे क्या हुआ है, बाई मिस्टेक हो गया चाहे कुछ भी हुआ गलती से, इनका देखिए आइडेंटिफिकेशन डिटेल है ना, इसमें इन्होंने पैन कार्ड नंबर ना जो कि 11 डिजिट का ऐड कर दिया है, जो कि पैन कार्ड नंबर 10 डिजिट का ही होता है, लेकिन इसमें आप लोग अच्छे से काउंट कीजिएगा तो 11 डिजिट का है। इसमें कुछ ना कुछ कोई एक ऐसा डिजिट है जो जो इन्होंने गलती से टाइप किया है, फिर कोई गलती नंबर लिख दिया है, जिसके कारण से इनका ये फॉर्म रॉन्ग हो गया है, गलत हो गया है, ठीक है। अब इनको क्या करना होगा कि इनको वेट करना होगा ये टेक्नीशियन के फॉर्म का एंड होने का, ठीक है, जो कि मैंने आप लोग को डेट बताया किस किस से बीच का डेट में आप लोग फॉर्म को 9 से लेके शायद 18 तारीख अप्रैल तक था ना, उस उसके बीच में आप आप लोग फॉर्म को करेक्शन कर सकते हैं। जैसे इन बच्चे इन स्टूडेंट का है कि इनका पैन कार्ड नंबर ही गलत डाल दिए हैं अपना, ठीक है, तो ये स्टूडेंट का ये फॉर्म गलत हो गया तो इनको कैंसिल करना पड़ेगा, नहीं कर सॉरी यहाँ पे इनको करेक्शन करना पड़ेगा, अगर नहीं करेंगे तो फिर ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे प्रॉब्लम होगा इनका। चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ railway का जो नोटिफिकेशन है टेक्नीशियन का, उसमें तो देखिए आप लोग आठ जो कि नौ अप्रैल से लेकर के अठारह अप्रैल के बीच में करेक्शन सही कर सकते हैं। जैसे कि अभी एक स्टूडेंट का मैं आप लोगों को दिखाया हूँ कि पैन कार्ड नंबर ही उस उन्होंने गलत डाल दिया है, तो जिसके कारण से उनको दोबारा से अब एप्लीकेशन फॉर्म को फीस पेमेंट करके जो भी अढ़ाई सौ रुपया चाहे पाँच सौ रुपया जो भी उनका कैटेगरी होगा उस अकॉर्डिंग उनको फीस का पेमेंट करके अपना करेक्शन करना होगा, नहीं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर प्रॉब्लम होगा ये चीज़। और टेक्नीशियन में केवल सी बी टी वन Exam होगा, ठीक है, सी बी टी एक Exam होगा, इसके बाद डायरेक्ट आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए भेज दिया जाएगा और एक सिंगल कट ऑफ बनेगा, ठीक है, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल होगा और उसके बाद आप लोग का PANEL LIST आ जाएगा, ठीक है। और ये मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, railway में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पैनल आने में कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जैसे ही कंडक्ट खत्म हो जाता है तो PANEL LIST आना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। देखिए मैं आप लोग को बताता हूँ अब इसके बाद है सेंट्रल गवर्नमेंट कास्ट सर्टिफिकेट का, ठीक है। देखिए बहुत सारे बच्चों का डाउट है ना ये चीज़ कि railway में से फॉर्म तो भर रहे हैं लेकिन उनको ये नहीं पता है कि railway में स्टेट गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगेगी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगेगी। तो मैं आप लोग को बता दूं कि railway में आप लोगों की सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगेगी, स्टेट गवर्नमेंट कास्ट सर्टिफिकेट का कोई वैल्यू नहीं है तो वहाँ पर railway में, ठीक है। आप लोग अगर आप लोग लेके भी जाइएगा तो नहीं लगेगा, आप लोग का कैंसिल हो जाएगा, आप लोग को फिर से दोबारा से बुलाया जाएगा किस डेट में आप लोग आके सबमिट कर दीजिए, नहीं तो कैंसिल कर दिया जाएगा आप लोग का कैंडिडेचर, ठीक है। तो देखिए railway अपना एक खुद का फॉर्मेट देती है, देखिए railway से फॉर्मेट ऑफ सेंट्रल देखिए caste certificate of S C S T candidate, ठीक है। ये railway का खुद का अपना फॉर्मेट है, ये एनेक्सर वन कहते हैं इसको। इसका पीडीएफ फाइल आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट सर्च कीजिएगा आप लोग तो आप लोगों का सामने पीडीएफ फाइल खुल के आ जाएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा रखा हूँ इसका पीडीएफ, ठीक है। इसे एनेक्सर कहा जाता है, एनेक्सर वन, ठीक है। ये है सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट का फॉर्मेट, जो कि इसी फॉर्मेट में आप लोग को अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना। अब ये कैसे बनेगा, क्या प्रोसेस है, मैं कंप्लीट एक जानकारी आप लोगों को अपने वीडियो के माध्यम से सेंट्रल गवर्नमेंट कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनेगी, अभी आई बटन पर आप लोगों को लिंक दिख रहा होगा, उसमें आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट के कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनेगी, या फिर वीडियो के लास्ट में आप लोगों को एंड में भी इसका लिंक मिल जाएगा आप लोगों को कि आप लोगों को दो दो मैं अपने चैनल पर दो वीडियो बना के रखा हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट कास्ट सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग संपूर्ण जानकारी की क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, क्या क्या सारा कुछ देना होता है सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट बनवाने के लिए, ठीक है।
कैसे क्या प्रोसेस रहता है, किस किस स्टेप से गुजरना पड़ेगा, कंप्लीट डिटेल वीडियो मैंने आप लोगों को बना के रखा है कि आप लोग S C S T O B C किसी भी कैटेगरी से तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनवाइएगा। ये तो हो गया एस सी एस टी वाले बच्चों के लिए, ऐसे ही O B C N C L का सर्टिफिकेट हो गया इन सभी बच्चों के लिए जो भी O B C N C L से होते हैं। और उसके बाद से ये हो गया O B C non creamy layer बच्चों बच्चों के लिए, तो सबके लिए ये सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट लगता है, मैं आप लोग बता दे रहा हूँ, ठीक है। ये ई डब्ल्यू एस वालों बच्चों के लिए हो गया और सबका प्रोसेस लगभग वही सेम ही रहता है, ठीक है। ये अदर बैकवर्ड क्लास हो गया, ओ बी सी जो कि इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास कैंडिडेट हो गया जो कि ईबीसी वाले बच्चे, ठीक है, ये उन सभी बच्चों के स्टूडेंट्स के लिए हो गया, डिक्लेरेशन उन सभी बच्चों स्टूडेंट्स का है, ठीक है। तो ये आप लोग का एक इस सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगती है। और बच्चों अब यहाँ पे एक डाउट आएगा आप लोगों का कि क्या हम आप लोग का, मेरे पास अभी ये चीज़ नहीं है, ठीक है, अगर हमारे पास ये चीज़ नहीं है तो क्या हम फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। देखिए तो मैं आप लोग बताता हूँ, अगर आप लोग के पास अगर टाइम है, ठीक है, अगर आप लोग के पास अभी टाइम है बनवाने का, क्योंकि अभी फॉर्म अप्लाई ऑनलाइन ऑनलाइन करने का जो डेट है ना, अभी टाइम है उसमें, तो आप लोग चाहें तो अभी बनवा सकते हैं। जैसे कोई लंबा प्रोसेस नहीं है, आप लोग का दो से तीन दिन में बन जाएगा ईजिली तुरंत। इसमें कोई ये तो ऑफलाइन होता है, ठीक है, ये ऑनलाइन नहीं है कि आप लोग का टाइम होगा वेरीफाई करने में, आप लोग का दो से तीन दिन में बन जाएगा। अगर तहसीलदार में आप लोग तहसील में आप लोग का अच्छा काम होता है या फिर एस डी ओ पे, तो आप लोग का एक से एक ही दिन में बन जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन आप लोग इसका प्रोसेस जो है ना बनवा लीजिए, बहुत कम टाइम लगता है इसको बनवाने में, कोई ज़्यादा इशू नहीं है। और आप लोग फिर इससे फॉर्म अप्लाई कीजिए। अब देखिए मैं आप लोग बताता हूँ कि इसमें भी अगर बनवाइएगा आप लोग ना, तो जो आप लोग का स्टेट गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट है ना, स्टेट गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट, उसी सर्टिफिकेट का नंबर आप लोग का वही रहेगा, उसी का जो कि इशू डेट है ना आप लोग का इशू डेट भी वही रहेगा, आप लोग का बस इशू बाई तहसीलदार वही रहेगा, आप लोग का सेम प्रोसेस रहेगा उसका भी सारा कुल आप लोग का स्टेट गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट का ही नंबर रहेगा। बस आप लोग का ये फॉर्मेट चेंज कर दिया जाएगा, आप लोग का सेंट्रल में चेंज कर दिया जाएगा उसी चीज़ को, लेकिन आप लोग का सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट सारा कुछ जब फॉर्म अप्लाई कीजिएगा तो आप लोग उसी से कीजिएगा। अगर आप लोग के पास डेट नहीं है तो आप लोग चाहें तो अपने स्टेट गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट से ही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप लोग को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आप लोग को ये चीज़ बनवा के लेके जाना ही होगा। नहीं लेके जाइएगा तो आप लोग का कैंसिल कर दिया जाएगा कैंडिडेचर, या फिर आप लोग को बोला जाएगा कि जाइए आप बनवा के लेके आइए फिर अपना फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, नहीं तो नहीं कर पाइए फॉर्म अप्लाई में आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आगे बढ़ पाइएगा, नहीं तो नहीं बढ़ पाइएगा। तो ये मैं आप लोग को जानकारी दिया सेंट्रल गवर्नमेंट कास्ट सर्टिफिकेट के रिकॉर्डिंग और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं बनवाने के लिए, कैसे क्या प्रोसेस रहता है, मैं कंप्लीट जानकारी दे रखा हूँ अपने दो वीडियो के माध्यम से। अभी एक वीडियो का भी और आई बटन पर लिंक आ रहा होगा, चाहे तो आप लोग उस वीडियो को भी देख के आ, देख सकते हैं कैसे बनाया हूँ मैं, कैसे क्या प्रोसेस रहा है उसका, ठीक है। और इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट टेक्नीशियन भर्ती के रिगार्डिंग जानकारी दिया हूँ। अगर आप लोग को इसके बाद भी कोई डाउट रह जाता है ना तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। मैं आप लोग को बता दूँ, मैं इस चैनल पे टेक्नीशियन का full syllabus, technician grade one, technician grade three का सिलेबस जो पूरा संपूर्ण लेके वीडियो बना रखा हूँ दो अपने चैनल पर। और ट्वेल्थ साइंस वाले बच्चों के लिए किस किस जोन में कितनी वैकेंसी है, कितनी सीट है, पर सीट कंपटीशन कितना रहेगा, तो ये सब पर सीट कंपटीशन की बात तो लास्ट में होगी, लेकिन अभी फिलहाल पे मैं किस जोन में ट्वेल्थ साइंस वाले बच्चों के लिए केवल जो कि ट्वेल्थ साइंस से पास उन सभी बच्चों के लिए किस जोन में कितनी वैकेंसी है, मैं कंप्लीट जानकारी अपने एक वीडियो के माध्यम से बना रखा हूँ और उसका पीडीएफ फाइल अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर रखा हूँ। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं और अभी आई बटन पे भी आप लोग को लिंक दिख रहा होगा उस वीडियो का कि ट्वेल्थ साइंस वालों बच्चों के लिए किस किस जोन में कितनी कितनी सीट है, तो आप लोग उसके अकॉर्डिंग भर के आप लोग देख सकते हैं वीडियो को और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आप लोग को मैं संपूर्ण जानकारी दिया हूँ। अगर आप लोग इसके बाद भी कोई डाउट रह जाना तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं तुरंत आप लोग को चैनल वीडियो का जो भी इस वीडियो पे क्वेरी होगा आप लोग का डाउट होगा आप लोग का, मैं तुरंत कमेंट देखते ही आप लोग का रिप्लाई कर दूंगा आप लोग को, ठीक है। अगर आप लोग ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.